क्या आप भी ऐसे ही बजाते हो? आवाज़ नहीं आती ठीक से? चलो ठीक है, आज इस video को आज आपने क्लिक किया है तो आज हम आपको सिखा देंगे कि बांसुरी से एक प्रॉपर जो साउंड है बांसुरी की वो कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो वेल हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त निर्भय। आज इस video में हम सीखेंगे कि बांसुरी में एक ठीक तरह से फूंक जो है वो कैसी लगाई जाती है और किस तरह से आप आपके बांसुरी का साउंड जो है वो क्लियर कर सकते हो। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप बिगिनर हो और जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बजा के दिखाया कि you know आवाज़ ही नहीं आ रही थी, फूंक की साउंड ज़्यादा आ रही थी, वैसे आप ट्राई कर रहे हो तो उसके लिए पहला जो स्टेप है, आपको बांसुरी ऐसे पकड़ के फूंक जो है वो नहीं लगाना है। पहली चीज़, अगर आपकी बांसुरी से आवाज़ ठीक से नहीं आ रही है तो बांसुरी ऐसे पकड़ के आप फूंक ना लगाएं, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे हम जब पकड़ते हैं तो आपको फूंक लगाने का जो एंगल होता है वो ज़्यादातर समझ में नहीं आता। तो पहला स्टेप आपको क्या करना है, ये ब्लोइंग होल है, ठीक है, थ्रेड्स हो गए। अगर ये देखिए यहाँ पे बांसुरी में थ्रेड्स जो है होते हैं, तो अगर किसी के पास थ्रेड नहीं होगा तो आप ऐसे बांसुरी को पकड़ो, यहाँ पे एंड है और थोड़ा सा होल के थोड़े से डिस्टेंस के बाद यहाँ पे आप बांसुरी पकड़ो। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ का जो एज है, मतलब ये ब्लोइंग होल है, ठीक है, ये ब्लोइंग होल का मेरी साइड का जो एज है उस एज को <laughs> सॉरी उस एज को आपको लगाना है आपके लोअर लिप का जो एज है उसके थोड़ा सा ऊपर, मतलब प्रॉपर एज पे भी नहीं, एज के थोड़ा सा ऊपर जो है आपको इस एज को, बांसुरी के ब्लोइंग होल के एज को यहाँ पे प्लेस करना है। ठीक है, मैंने प्लेस किया। अभी तक मैंने कुछ भी लिप्स का मूवमेंट या फिर कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ नॉर्मली ऐसे प्लेस किया। ठीक है, अब इसमें आप देखो कि आप ये जब भी प्रैक्टिस कर रहे होगे ना तो आईने के सामने बैठ के करिए, ताकि मैं जो भी इंटर जो भी बता रहा हूँ वो आप आईने में देख सको। ठीक है, तो अभी आप देखेंगे तो आधा जो होल है वो आपको बाहर दिखाई दे रहा होगा मेरा, हाँ पूरा नहीं दिख रहा है, राइट। ये हो गया पूरा दिखना और ये हुआ आधा। तो ऐसे आपका पोजीशन होना चाहिए, ये आपको मिरर में देखना है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल लिप्स को, लोअर लिप को थोड़ा सा स्ट्रेच करना है।
Lower lip and upper lip दोनों को किया। ये देखो, अब पहले नॉर्मल है लिप्स मेरे, प्रॉपर एकदम नॉर्मल। देखो अब मैंने क्या किया, दोनों लिप्स को एक दूसरे से पकड़ लिया एंड then stretch किया किया। अब थोड़ी सी जगह बना के हमें जहाँ पे ब्लोइंग होल है वहाँ पे फूंक मारना है, सिंपल। और ये जो फूंक मारेंगे ये आप यहाँ पे मतलब गले में या फिर यहाँ पे इकट्ठा करके ऐसे नहीं, ऐसे मारेंगे तो आवाज़ ही नहीं आएगा पहली बात। हाँ, ये बहुत ही गलत तरीका है जो ज़्यादातर लोग करते हैं, यहाँ पे इकट्ठा करते हैं, मुंह में इकट्ठा हवा करते हैं एंड फूंक मार देते हैं। हमारी जो हवा है वो पेट से कनेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ से ऐसी ट्रैवल करके बाहर आएगी, ना कि यहाँ पे। इसमें क्या होता है, आप लिप्स का पोजीशन देखो कि ऊ शेप में आ जाता है, बहुत सारा स्पेस जो है लिप्स के यहाँ पे ओपन हो जाता है एंड हवा फिर स्प्रेड हो जाती है, एक लाइन में नहीं जाती, ठीक है। तो जब हम ऐसे, आप देखो कितना स्पेस है, ऊपर से लिप्स भी मेरे लूज है, बट जैसे ही आप टाइट करते हो, लिप्स को टाइट करिए, किया एंड then अंदर से पेट की यहाँ से आपको काम ख़त्म। इसी तरह से आपको फूंक लगाना है। और ये सारी चीज़ें आप आईने में देखिए, और इस फूंक को पकड़ के साथ अगर आपको अच्छा बजाना है ना, तो पहले ऐसे पकड़ के है ना एटलीस्ट 10 से 15 सेकंड तक इस तरह से लंबा खींचने की प्रैक्टिस करो, 10 से 15 सेकेंड एटलीस्ट, और पूरा एक हफ्ता आप करो। अगर आपकी बिल्कुल भी हवा जो है बांसुरी में, मतलब हवा का ही साउंड आता है, बांसुरी का साउंड ही नहीं आता है, तो ये टेक्निक फॉलो करके पूरा एक वीक आपको रोज़ प्रैक्टिस करना है एक घंटा, और ट्राई करना है कि ये जो स्ट्रेच है, आवाज़ जो है, या फिर जो भी आप बांसुरी से ऐसी अगर आवाज़ आ रही है तो उसको आप होल्ड कर सको 10 से 15 सेकंड तक। ये आपको प्रैक्टिस करना है, तो आप आराम से जो सुर है बांसुरी से वो निकाल सकते हो, ठीक है। अब गलती होने के चांसेस क्या है कि आप एक तो यहाँ पे इकट्ठा करके वो टाइप मारोगे तो ये गलत है। दूसरा चीज़, अगर ये ऐसा आ रहा है तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि आप ज़्यादा प्रेशर लगा रहे हो। उस समय आप ट्राई करो कि आपकी जो फूंक है वो प्रॉपर कंट्रोल में और आराम से जाए, ना कि ज़ोर देना है आपको, आराम से लगाना है। अगर आराम से लगाओगे तो ऐसा साउंड आएगा, अगर ज़ोर लगाएंगे तो you know बहुत ही शार्प वाली जो है कानों को आपके इरिटेट कर देगी, ऐसी साउंड आएगी। तो वहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आप उस प्रेशर को कम करेंगे और ज़्यादा लिप्स टाइट भी नहीं रखना है। टाइट रखना है बट इतना ज़्यादा भी नहीं कि बहुत ज़ोर से हवा जो है वो अंदर जाए, ठीक है। इतना ही टाइट रखना है कि एक अलाइन में जो मैंने अभी साउंड बताया नॉर्मल वाला, ये वाला, ये आए और फिर उस आवाज़ को आपको 10 से 15 सेकंड तक जो है वो खींचना है, ठीक है। वेरी सिंपल, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। आप आराम से ऐसे अगर पंद्रह से, अ, दस से पंद्रह सेकंड खींच जाओगे तो फिर आपको फिर ऐसे बांसुरी पकड़ के जो है वो ट्राई करना है। वो भी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, अ, नेक्स्ट, अ, जो भी लेसन होगा उसमें आपको बता दूंगा कि फिर क्या आपको करना है, ठीक है। तो इस तरह से मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको <laughs> देता हूँ कि अगर आपने ये स्टेप्स फॉलो किया ना तो आपकी बांसुरी से आवाज़ जो है वो आएगी, ठीक है। तो I hope कि आपको ये, अ, जो है, अ, वीडियो हेल्प करे ताकि बांसुरी से अच्छे से आवाज़ आ सके। और अगर अच्छे से आवाज़ आए तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताना कि आपने, अ, इस लेसन का जो है आपको कुछ फ़ायदा हुआ है कि नहीं, ताकि मुझे भी समझ में आए कि ओके, ज़्यादातर मुझे कमेंट्स आती ही है कि मेरी वीडियोस सबको हेल्प करती है बेसिक्स अच्छे से सीखने में, बट फिर भी मुझे अच्छा लगेगा अगर आप कमेंट करेंगे आपको हेल्प कर रहा है ये सुन के मुझे भी थोड़ा सा you know videos और बनाने का जो है मोटि-, मोटिवेशन आएगा, है ना। मैं और बहुत सारी वीडियोस आपके लिए, अ, बेसिक रिलेटेड जो है BEGINNERS के लिए बनाता रहूँगा, ठीक है। तो अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट लेसन में। तब तक के लिए keep practicing and stay happy. Bye bye.